सुंदर वन के jungle की बात है। दिवाली का त्योहार आने वाला था। एक दिन tuni chidiya और उसकी माँ जया कबूतरी एक बड़े से पेड़ पर अपने घोंसले में अकेले थे। tuni chidiya के पिता के मौत हो जाने के कारण चिड़िया अपने माँ के साथ ही रहती थी। tuni chidiya की माँ जया कबूतरनी बाकी दूसरे पक्षियों के घर जाकर बर्तन और कपड़े धोने का काम करती थी। जैसे तैसे करके उन दोनों की जिंदगी कट रही थी। उनकी परिस्थिति दिन बे दिन बिगड़ते जा रही थी। पैसे की कमी होने के कारण उन लोगों के पास घर का राशन पानी लाने तक के पैसे नहीं थे। कभी-कभी दोनों माँ बेटी रात को भूखे पेट ही सो जाती थी। एक दिन की बात है, tuni chidiya और उसकी माँ अपने पेड़ पर बैठे होते हैं। तभी उस पेड़ पर एक काला कौवा और उसका दोस्त गिद्ध आ जाता है। दोनों काफी लालची और दुष्ट स्वभाव के होते हैं। वो दोनों चिड़िया और उसकी माँ को बहुत भला बुरा बोलते हैं और उनकी गरीबी का काफी मजाक भी उड़ाते हैं और वहां से उड़कर चले जाते हैं। उनके जाने के बाद tuni chidiya अपने माँ से कहती है,
माँ, हम गरीब होने से सब लोग हमारा मजाक उड़ाते हैं। हम लोग कोई बिजनेस करते हैं ताकि हम लोगों के पास कुछ पैसा आ सके और हमारी गरीबी दूर हो सके।
तभी उसकी माँ जया कबूतरी को चिड़िया की बात पसंद आती है और वो tuni chidiya को अपने पास जमा किया हुआ पूरा पैसा दे देती है। चिड़िया अपने पेड़ से उड़कर काफी दूर एक बड़े होलसेल बाजार की ओर निकल जाती है। वो बाजार काफी दूर होने से उसे रास्ते में जोरों से प्यास लगती है। तभी उड़ते उड़ते उसे आसमान से एक बड़ा तालाब दिखाई देता है। वो पानी पीने के लिए उस तालाब के किनारे उतर जाती है और अपनी प्यास बुझाकर थोड़ा देर विश्राम करने के लिए किनारे के एक पेड़ की डाली पर जाकर बैठ जाती है। तभी उस डाली पर एक कबूतर बैठा होता है। वो चिड़िया से पूछता है, आप इतने दूर किसके लिए आई हो और इधर मार्केट की तरफ क्या करने जा रही हो? चिड़िया उसे अपनी आप बीती सुना देती है। उसकी बात सुनकर राजू कबूतर उसे इस दिवाली पर पटाखों का बिजनेस करने का सुझाव देता है और इससे बहुत आमदनी होने की बात बताता है। चिड़िया उसकी बात सुनकर मार्केट की ओर निकल जाती है। होलसेल पटाखों के बाजार में पहुंचकर वो एक दुकान पर जाती है। उसे वहां पर काफी कम दाम में बहुत सारे पटाखे मिल जाते हैं। वो उन पटाखों को खरीदकर अपने साथ अपने jungle की ओर निकल जाती है। दूसरा दिन निकलता है। उस दिन tuni chidiya और उसकी माँ जया कबूतरी अपने पेड़ के नीचे पटाखों की एक बड़ी दुकान लगाती है और पटाखों को बेचने बैठ जाती है। उस jungle में एक भी पटाखों की दुकान नहीं होने के कारण सभी jungle के पक्षी दिवाली के पटाखे खरीदने उसके दुकान पर आ जाते हैं। कुछ ही देर में चिड़िया की दुकान पर सभी पक्षियों की भीड़ लग जाती है और काफी कम समय में उसके आधे से भी ज्यादा पटाखे खत्म हो जाते हैं और उस दिन चिड़िया को काफी बड़ा मुनाफा हो जाता है।
दूर एक बड़े पेड़ की डाली पर कालू कौवा और उसका साथी गीदड़ बैठे बैठे चिड़िया के दुकान को देख लेते हैं और उसके दुकान को आग लगाने की प्लानिंग बना लेते हैं। रात का समय होता है। चिड़िया और उसकी माँ रमा कबूतरनी उस दिन की आमदनी से काफी खुश हो जाते हैं और खुशी खुशी अपने पेड़ पर चैन की नींद लेने सो जाते हैं। तभी आधी रात में वह दुष्ट कालू कौवा और उसका दोस्त गिद्ध उसकी दुकान पर आते हैं और मौके का फायदा उठाकर उसके पूरे फटाखे को आग लगाकर बर्बाद कर देते हैं और वहां से उड़कर भाग जाते हैं। दूसरे दिन tuni chidiya और उसकी माँ जया कबूतरनी अपनी दुकान पर आती है और दुकान को जलते देखकर काफी दुखी होती है और जोर जोर से रोने लगती है।